Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to PSEB tuition point. Students, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 8 Science के ब्लूप्रिंट September एग्ज़ाम के, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के एग्ज़ाम सितंबर में स्टार्ट होने वाले हैं। तो जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे हैं उनके भी डेट शीट भी मैंने प्रोवाइड करा दी है। अगर आपने नहीं देखा हो तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, या फिर आप Telegram ज्वाइन कर लेना, kalpana 17 लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर लिंक के थ्रू नहीं ज्वाइन होता है तो Telegram एप्लीकेशन पर जाकर kalpana 17 सर्च करना, आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पे मैंने आपको डेट शीट भी प्रोवाइड कर रखी है। तो आज मैं सबसे पहले आपको एट्स का ब्लूप्रिंट जो है साइंस का देने वाली हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको मैथ्स का भी प्रोवाइड कराऊंगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये है बेटा, ये पंजाबी में दिया, बट मैं आपको इंग्लिश में भी इसको डिक्टेट करके प्रॉपर बताऊंगी ताकि आप इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो फर्स्ट जो है पार्ट के नाम दे रखे हैं, एक नंबर वाले, दो नंबर वाले, तीन नंबर वाले और कुल अंक दे रखे हैं। ठीक है, मैं आपको प्रॉपर इसको जैसे समझाऊंगी आप समझते जाना, आपको चीज़ें समझ आ जाएगी। सबसे पहले पार्ट का नाम आपका है फसल उत्पादन ते प्रबंधन, means crop production and management, chapter number 1। ठीक है, यहाँ से आपको 4 नंबर का काम आएगा, एक नंबर। ठीक है, एक एक नंबर वाले मतलब ब्लैंक्स, ट्रू फॉल्स, ये सब आपके एक एक नंबर के 4 क्वेश्चन आएंगे। और दो दो नंबर के इस चैप्टर से आपको 2 क्वेश्चन आएंगे, तीन तीन नंबर वाले आपको 1 क्वेश्चन आएगा, टोटल 11 नंबर। ठीक है, समझ में आ गई बात कि पहले चैप्टर से आपको 11 नंबर का काम आएगा। ठीक है, उसके बाद आगे हम चलते हैं चैप्टर नंबर 2 आपका है सूक्ष्म जीव मित्र ते दुश्मन, मतलब micro organism friend and foe. यहाँ से आपको 5 नंबर का 1 1 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, 2 क्वेश्चन वेरी शॉर्ट 2 2 नंबर के, एक क्वेश्चन 3 नंबर का, टोटल आपके 12 नंबर का इस चैप्टर से आएगा। नेक्स्ट है आपका चैप्टर, यहाँ पे चैप्टर नंबर नहीं दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे चैप्टर नंबर अलग है, आप चैप्टर के नाम से देख लेना। बल अते दबाव मीन्स आपका है ये force and pressure. Force and pressure आपका 1 1 मार्क्स से इसमें से 6 क्वेश्चन आएंगे, 2 मार्क्स का यहाँ से एक ही क्वेश्चन आएगा, 3 मार्क्स का भी एक ही क्वेश्चन आएगा, टोटल ये चैप्टर जो है 11 मार्क्स का आएगा। ठीक है, उसके बाद हम चलते हैं अगला चैप्टर जीव विच प्रजनन मीन्स रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। ठीक है, यहाँ से आपको 1 1 मार्क्स के 5 क्वेश्चन आएंगे, मीन्स ब्लैंक्स, ट्रू फॉल्स, एमसीक्यूज, और उसके बाद 2 नंबर वाले यहाँ से 2 क्वेश्चन आएंगे, 3 नंबर वाला 1 क्वेश्चन आएगा। ये चैप्टर टोटल आपको 12 नंबर का आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका बिजली धारा ते रासायनिक प्रभाव, मीन्स आपका ये है electric current and chemical effect. ठीक है, इंग्लिश मीडियम वालों को मैं साथ साथ में बोलते जा रही हूँ तो आप चैप्टर सुन लेना। यहाँ से आपको 1 1 मार्क्स के 5 क्वेश्चन, 2 2 मार्क्स के 2 क्वेश्चन और 3 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, टोटल ये चैप्टर आपको 12 नंबर का आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा पौधियां ते जीव जंतुआं दा जो है, ये, ये आपका चैप्टर है पौधे ते जंतुआं दा सुर्खियन, ये प्लांट्स वाला, हाँ प्लांट्स कंजर्वेशन वाला चैप्टर है आपका, ठीक है, conservation of plants and animals, ठीक है, इंग्लिश मीडियम में और, और पंजाबी मीडियम यहाँ लिखा हुआ है। तो ये यहाँ से आपको वन मार्क्स के फाइव क्वेश्चन आएंगे और ये टू मार्क्स का आएगा एक क्वेश्चन, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन, टोटल टेन मार्क्स का ये चैप्टर आएगा, ठीक है। आगे चैप्टर है आपके जालन अते लाट, ये है आपका, इसको मुझे पंजाबी में लिखा हुआ है, इसको मुझे इंग्लिश में सोचना पड़ेगा। ये आपका, अच्छा ये है कंबशन एंड कंबशन वाला चैप्टर है, ठीक है, समझ गए ना आप, कंबशन वाला चैप्टर जिसमें कैंडल वाला आपका डायग्राम बना हुआ है, ठीक है, वो वाला है। तो यहाँ से वन वन मार्क्स के फाइव क्वेश्चन आएंगे, टू टू मार्क्स के टू क्वेश्चन आएंगे, थ्री मार्क्स का वन क्वेश्चन और टोटल ट्वेल्व मार्क्स, ठीक है। तो अब आपका पेपर का पैटर्न सेम ऐसे ही फाइनल में भी आएगा, ये वाले पैटर्न कैसे, वन वन मार्क्स के आपके thirty five question blanks, true false, MCQs, ठीक है, और टू टू मार्क्स के ट्वेल्व क्वेश्चन आएंगे, थ्री थ्री मार्क्स के सेवन क्वेश्चन आएंगे और टोटल जो है आपका कितने नंबर का आएगा, एटी मार्क्स का आएगा ये पेपर, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो मैथ्स की, तो इसके लिए वीडियो को लाइक करना, कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का आना चाहिए ताकि मैं आपके लिए मैथ्स के भी ब्लूप्रिंट प्रोवाइड कराऊँ, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।